दस्यु Malkhan Singh परिहार ने कांग्रेस पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने उपचुनाव में बीजेपी को अट्ठाईस सीटें जीताने का दावा भी किया। JyotiradityaScindia को गद्दार कहे जाने पर Malkhan Singh ने कहा कि सिंधिया जी गद्दार नहीं, बल्कि जो उन्हें गद्दार कह रहा है वो खुद गद्दार है। किसानों को लेकर उन्होंने कहा कि किसानों के लिए शिवराज सिंह ने खजाना खोल दिया है। उन्होंने कांग्रेस पर आरोप लगाया कि कांग्रेस की वजह से ही वो डाकू बने। वहीं किसानों के आंदोलन को लेकर पूछे गए सवाल पर कहा कि किसानों का आंदोलन कांग्रेस की चाल है, कांग्रेसी ही आंदोलन करवा रहे हैं। उन्होंने कहा कि अभी हाल ही में शिवराज सिंह चौहान ने किसानों को सौगात दी है, तो किसान ऐसा नहीं करेंगे।
महाराज की बात में महाराज कहीं से गद्दार नहीं है। जो महाराज को गद्दार कहते वो लोग गद्दार हैं। दुनिया की नौटंकी करती कांग्रेस, उसका जिंदगी से कांग्रेस को क्या फर्जी केस लगाना, डाकू बनाना, बेघर करना, लोगों को जमीन दुश्मन।
यानी कि आप क्या कहना चाहते हैं, कांग्रेस डाकू बनाती है?
और क्या किया कांग्रेस सरकार ने, हमें डाकू बनाया।
मुख्यमंत्री।